नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। UPSSSC Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अंतर्गत PET 2021 का जो आपका इतिहास का कोर्स है उसमें हम क्लासेस वाइज आपको टॉपिक वाइज वीडियो जो है वो पढ़ा रहे हैं। तो आज हम देखेंगे हमारी क्लास नंबर टू और आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा वैदिक संस्कृति। इससे पहले हमने जो वीडियो था वो देखा था, वो साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा, जो कि आपका सिंधु घाटी की सभ्यता पर आधारित क्लास नंबर वन में हमने देखा था। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वैदिक संस्कृति टॉपिक। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सिलेबस में दिखा भी देता हूँ कि ये प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी जो है उसके लिए जो पाठ्यक्रम है उसमें सिंधु घाटी की सभ्यता हमने भारत इतिहास में देखा पहले क्लास में। आज हम देखेंगे हमारा वैदिक संस्कृति, ये जो है क्लास नंबर टू में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक चीज मैं आपको और बता दूं कि जो जूनियर का सुपर टेट उसके लिए तैयारी कर रहे हैं उसमें भी आपका यही सेम कोर्स है, तो उसके लिए भी आप यहाँ से जो टॉपिक है इसको पढ़ सकते हैं। वैदिक सभ्यता पर प्रश्न मैं आपको करा चुका हूँ, पर आज मैं उसी को लेकर टॉपिक वाइज में पूरा डिटेल में हम बात करेंगे कैसे कैसे यहाँ से प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले वैदिक सभ्यता की अगर बात करें तो इसके विभाजन से स्टार्ट करते हैं कि इसका विभाजन जो है किन किन भागों में है। तो दो भागों में टोटल देखने को मिलता है। कौन कौन से? तो जो पहला भाग है इसे हम कहते हैं ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल, और जो दूसरा है उसे हम कहते हैं उत्तर वैदिक काल। देखिए जो टाइम पीरियड है उसके संबंध में आपको हर जगह क्या देखने को मिलता है, अलग-अलग देखने को मिलता है, क्योंकि ये सब अनुमानता ही जो है वो बताए गए हैं। पर एक पर्टिकुलर ध्यान रखिए ताकि प्रश्न में यदि इस पर बेस्ड कोई प्रश्न आए तो आपको एक अंदाजा जो है वो लगा रहे। तो ऋग्वैदिक का समय 1500 से लेकर के 1000 ईसा पूर्व, और जो उत्तर वैदिक काल है इसका समय 1000 से लेकर के 600 ईसा पूर्व। तो ये एक प्रश्न में अगर कोई समय से संबंधित आपका प्रश्न आएगा तो वहां पर आप इस टोटल ओवरऑल पीरियड के आधार पर प्रश्न को जो है वो कर ले जाएंगे। अब देखिए जो वैदिक सभ्यता है ये कहा किसको गया, अगर इस टाइप से अगर आपके दिमाग में आएगा तो आप क्या कहेंगे कि जो आर्य थे इनके द्वारा या आर्यों के द्वारा जो निर्मित सभ्यता थी उसी को हम वैदिक सभ्यता के नाम से जानते हैं। आर्यों के द्वारा जो ये वैदिक सभ्यता थी इसकी एक सबसे बड़ी विशेषता थी कि ये जो है आपकी एक ग्रामीण सभ्यता थी। हम इससे पहले जो पढ़ के आए हैं पिछली वाली क्लास में, उसमें हमने सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ा था और सिंधु घाटी सभ्यता आपकी एक नगरीय जो है वो सभ्यता है। ये दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। देखिए, अगर टाइम पीरियड के हिसाब से देखें तो सिंधु घाटी सभ्यता आपकी पहले, जैसा कि इतिहास में आप देख रहे हैं बताई गई है, तो पहले नगर बस गए फिर ग्रामीण बस रहे हैं, तो ये थोड़ा सा आप देखेंगे जो सीरियल है वो उल्टा देखने में लगता है। तो ये एक्चुअल में इतिहास में यही दे रखा है पर कि पहले जो है सिंधु घाटी सभ्यता आई जो कि एक नगरीय सभ्यता थी। वैसे आप देखेंगे तो साधारणतः पहले गांव बसते हैं, फिर गांव से धीरे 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 नगरों का विकास होता है। कई जो विद्वान हैं वो ये भी बताते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में नगरीय के साथ साथ ग्रामीण भी थे, पर नगर की जो उसकी व्यवस्था थी वो बहुत ज़्यादा विकसित हुई थी, इसीलिए उसी पर मेन फोकस किया गया था, इसीलिए हमने उसको नगरीय जो सभ्यता है उसके रूप में देखा। पर वैदिक सभ्यता पूर्ण तरीके से, पूरी तरीके से ग्रामीण सभ्यता जो है वो थी। अब आर्य जो थे इनकी अगर भाषा पूछी जाए कौन सी थी, ये सब प्रश्न आपके पूछे जाते हैं कि आर्यों की भाषा कौन थी, चार ऑप्शन दे दिया जाए का तो आप कहेंगे आर्यों की भाषा जो है वो संस्कृत थी। अच्छा, आर्य जो है वो सबसे पहले कहाँ बसे थे, तो पंजाब और अफगानिस्तान में जो है वो बसे थे। एक बहुत ही चर्चित व्यक्ति हैं, इसको रफ कर देते हैं, जिनका नाम है मैक्स मूलर। उन्होंने ये कहा था आर्यों के संदर्भ में कि जो आर्य हैं उनका जो मूल निवास था, रहने का स्थान, वो जो है वो मध्य एशिया जो है वो था। तो अगर इस टाइप से प्रश्न आए कि मैक्स मूलर के अनुसार जो आर्य हैं उनका मूल निवास क्या था, तो मध्य एशिया था, या उसी को माना उन्होंने। पर आर्य सबसे पहले पंजाब और अफगानिस्तान में बसे थे, ध्यान रखिएगा। और आर्यों के द्वारा ही जो निर्मित सभ्यता थी उसी को हम वैदिक सभ्यता के नाम से जानते हैं। इसी वैदिक सभ्यता में ही हम वेद पढ़ेंगे, वेद के अंतर्गत ऋग्वेद, यजुर्वेद, ये सारी चीजें इसी में ही हैं। तो हम एक एक पॉइंट के आधार पर चीजों को जो है वो देखते चल रहे हैं। फिर बात करते हैं आपकी प्रशासनिक इकाई के संदर्भ में। तो यहाँ पर जो प्रशासनिक इकाई थी वो आप देखेंगे तो पांच भागों में जो है वो बटी हुई थी। प्रश्न यहाँ से कैसे पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी प्रशासनिक इकाई वैदिक सभ्यता से संबंधित है या फिर नहीं है। तो कौन कौन सी है, एक आपकी कुल है, एक आपका ग्राम है, एक आपका विश है, एक आपका जन है और एक आपका राष्ट्र है। तो ये जो है वो पांच प्रशासनिक इकाई आरोही क्रम में अगर आप बढ़ते हुए, आरोही का मतलब क्या होता है, छोटे से बढ़ते हुए क्रम में, तो इस क्रम में इसे आप अरेंज करके याद रख सकते हैं। बाकी इसमें और ज़्यादा डिटेल में अगर आप जाएंगे तो जो ग्राम होता था इसका जो मुखिया होता था उसे हम ग्रामीणी के नाम से जानते थे। जो विस है इसका जो प्रधान होता था उसे हम विस्पति के नाम से जानते थे।
जन जो है इसका जो शासक होता था इसको हम राजन के नाम से जानते थे। अगर बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको याद रखना है तो ये एक दो पॉइंट ध्यान रख सकते हैं। जो राज्य अधिकारी होते थे उनमें पुरोहित और जो सेनानी होते थे वो प्रमुख होते थे। इसके साथ साथ युद्ध के लिए एक शब्द का भी प्रयोग यहाँ पर किया जाता था और वो शब्द था आपका गविष्टि। ये गविष्टि शब्द का प्रयोग किया जाता था युद्ध के लिए। युद्ध जो होता था उसमें कबीले का नेतृत्व राजा करता था और युद्ध के लिए जो ये शब्द यूज किया जाता था गविष्टि, इसका अर्थ होता था गायों की खोज। तो पर्टिकुलर केवल आप वर्ड याद रखिए कि गविष्टि जो है वो युद्ध से संबंधित था जब वैदिक सभ्यता की बात जो है वो होती है। इसके अलावा जो आर्य होते थे उनका समाज किस प्रकार से था, तो पितृ प्रधान जो है वो होता था। साथ ही साथ समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी, इस टाइप के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। सब समाज की सबसे छोटी इकाई जो है वो क्या थी, तो आप कहेंगे परिवार या कुल जो है वो थी, परिवार या फिर कुल। और इसका जो मुखिया होता था वो पिता होता था, जिसे हम कुलप के नाम से जो है वो जानते थे। इसके अलावा जो आर्य थे उनका अगर बात करें मुख्य पेय पदार्थ के रूप में क्या था, तो वो सोमरस जो है वो था, सोमरस। ये सब वन वन लाइनर के क्वेश्चन है जो आपको नॉर्मली पता होना चाहिए। व्यवसाय के रूप में यहाँ पर क्या देखने को मिलता था, तो पशुपालन और कृषि जो है वो देखने को मिलता था, पशुपालन और कृषि। साथ ही साथ धातु के संदर्भ में बहुत पूछा जाता है कि आर्यों का या उनके द्वारा खोजी गई धातु कौन सी थी, तो लोहा जो है वो धातु थी। इसको जो लोहा था इसको किस नाम से जाना जाता था, तो श्याम अयस के नाम से जो है वो जाना जाता था, श्याम अयस के नाम से जो है वो जाना जाता था। और जो तांबा होता था इसको भी किस नाम से जाना जाता था, तो तांबे को लोहित अयस के नाम से जो है वो जाना जाता था, लोहित अयस। एक्चुअल में क्या था ना कि जो प्राचीन नाम अलग थे, आधुनिक नाम अलग हैं, तो इसी आधार पर ये अलग-अलग नाम आपको दो देखने को मिले। फिर बात करते हैं प्रिय पशु के संदर्भ में, तो आर्य जो थे उनका प्रिय पशु जो है वो घोड़ा जो है वो था।
और सर्वाधिक प्रिय जो देवता हैं उनकी बात करें तो वो जो है वो इंद्र थे। सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र जो है वो थे। अब हम बात करते हैं जो वेद बटे हुए हैं उनके बारे में, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि दो भागों में बटा हुआ है ये पूरा, एक उत्तर वैदिक काल और एक आपका ऋग्वैदिक काल। तो जो ऋग्वैदिक काल है इसकी अगर बात करें तो इसके अंतर्गत देखिए जो वेद हैं आप जानते हैं, वेद की अगर कुल संख्या आपसे पूछे तो चार होती है। कौन कौन सी? एक आपका होता है ऋग्वेद, एक होता है आपका सामवेद, शॉर्ट में ही लिख देते हैं, फिर जब पूरा इसके बारे में पढ़ेंगे तो हम पूरा लिख देंगे। तीसरा आपका होता है यजुर्वेद और चौथा आपका होता है अथर्ववेद। तो जब वेद की संख्या प्रकार पूछे जाएं तो चार होते हैं, ठीक है। तो जो हमने स्टार्टिंग में बात की ऋग्वैदिक काल की, ऋग्वैदिक काल में आपका ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, ये तीनों जो है आपके ऋग्वैदिक काल में आते हैं। इस चीज का ध्यान रखिएगा क्योंकि इनकी जो रचना है वो इसी ऋग्वैदिक काल में ही जो है वो हुई। साथ ही साथ इन तीनों का जो मेल है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, इसी को हम वेद त्रयी के नाम से भी जो है वो जानते हैं। वेद त्रयी के नाम से हम इसे जानते हैं। जो लाखरी वाला आपने देखा अथर्ववेद, ये आपका उत्तर वैदिक काल में जो है वो आया था। उत्तर वैदिक काल स्टार्टिंग में मैंने सबसे बता दिया था कि वैदिक काल का विभाजन ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में है। तो उत्तर वैदिक काल में आपका अथर्ववेद जो है वो आया था, जबकि इन तीनों की रचना स्टार्टिंग के जो तीन हैं इनकी रचना सबसे पहले ऋग्वैदिक काल में जो है वो हुई थी। अब हम एक एक करके जो इनके बारे में है डिटेल में पढ़ेंगे, यहाँ से डेफिनेटली आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। अच्छा, सबसे पहले वेद की ही बात हुई है तो वेद से पहले प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि वेद का संकलन करता जो है वो किसे जो है वो माना जाता है। यानी कि ये जो वेद अलग-अलग देखे आपने, संकलन मतलब क्या होता है, इकट्ठा करके उसको एक रूप प्रदान करना, तो वो जाना जाता है महर्षि कृष्ण, पूरा ही नाम लिख देते हैं, महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास। अधिकतर आप देखेंगे तो केवल वेदव्यास ही लिखा रहता है, और पूरा नाम पता होना चाहिए तो और अच्छी बात है। तो वेद के प्रश्न सबसे पहला यहीं से पूछा जा सकता है कि वेद के संकलनकर्ता जो है किसे कहा जाता है, तो वो महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास को जो है वो माना गया है। अब वेद की संख्या मैंने बताई कुल चार होती है, तो उसमें सबसे पहला होता है, ये क्रम भी आपका होता है जो मैंने अभी लिखा था, तो जो सबसे पहला होता है वो होता है आपका ऋग्वेद।
अब ऋग्वेद के बारे में हम जानते हैं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए, चीज़ें सभी समझ आए, तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य जो है वो कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे ही मोटिवेशन मिलता है। इसी प्रकार आपके लिए मैं जितने भी टॉपिक आपके कोर्स में हैं अच्छे से अच्छे तरीके से सभी आपको करा सकूं, अच्छे से अच्छे आपके नंबर जो है वो आए। तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। ऋग्वेद की चलिए बात करते हैं। तो ऋग्वेद में सबसे पहला प्रश्न कि आर्यों की जो राजनीतिक प्रणाली है, आर्य के बारे में मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया, तो प्रश्न सबसे पहला यही पूछा जा सकता है कि जो आर्य हैं इनकी राजनीतिक प्रणाली या फिर आप कह सकते हैं इतिहास, इसके बारे में किस वेद से जानकारी मिलती है, तो आप कहेंगे ऋग्वेद से जो है इस विषय में चर्चा है, इस यहीं से जानकारी जो है वो मिलती है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट कि सबसे पुराना या सबसे प्राचीन वेद आपसे पूछा जाए कौन सा है, तो आप कहेंगे ऋग्वेद ही जो है वो है। मैंने क्या कहा था कि क्रम जो है वो याद रखिएगा, तो उससे सबसे पहले ये आ रहा है, तो जाहिर सी बात है सबसे प्राचीन ही जो है ये होगा। तो सबसे प्राचीन वेद यही है। फिर हम बात करेंगे मंडलों की, तो ये टोटल इसमें दस जो है वो मंडल हैं। तो ऋग्वेद में कितने मंडल हैं, आप कहेंगे टोटल दस जो है वो मंडल हैं। अब इस मंडलों में भी अलग-अलग कुछ हैं महत्वपूर्ण जो आप याद रख सकते हैं। अच्छा, जो दस मंडल हैं इसमें दूसरे से लेकर के सातवें मंडल तक को हम प्राचीनतम या वंश मंडल के नाम से भी जो है वो जानते हैं। वंश मंडल या प्राचीनतम भी आप इसे कहते हैं, कह सकते हैं। एक प्रश्न ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि ऋग्वेद में जो दस मंडलों की बात की गई है इसमें सबसे प्राचीन मंडल कौन सा है, तो सातवां मंडल जो है ये सबसे प्राचीन मंडल जो है वो है। इन दस मंडलों में सबसे प्राचीन मंडल अगर आपसे पूछा जाए तो सातवां सबसे प्राचीन मंडल जो है वो है। इस चीज का ध्यान रखिएगा। अच्छा, अभी हमने वंश मंडल देखा जो कि आपका दो से सात के बीच में आता है। अब ये वंश मंडल को ही मैंने बताया प्राचीनतम भी कहा जाता है, तो प्राचीनतम या वंश मंडल अगर इसको कहा जाता है तो नवीनतम किसे जो है वो कहा जाता है, तो नवीनतम मंडल आप कहेंगे एक और दस को, यानी कि दस मंडलों में पहला और सबसे लेटेस्ट यानी दसवां, इन मंडलों को नवीनतम मंडल जो है वो कहा जाता है। नवीनतम मंडल क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसे बाद में जो है वो जोड़ा गया था। तो दस मंडलों में पहला और दसवां सबसे नवीनतम मंडल है। अब इन सभी चीजों को रफ कर देता हूं मैं, और मंडलों के अंतर्गत ही कुछ और चीजें भी हम बात कर लेते हैं इन्हीं दस मंडलों में। तो दस मंडलों में आपका जो आठवां मंडल है इसके बारे में आपको ये याद होना चाहिए कि आठवां मंडल एकमात्र ऐसा मंडल है जिसमें हस्तलिखित शब्दों का प्रमाण जो है वो मिलता है। इसी में से ही पूछा जाता है, आगे जितने आप वेद पढ़ेंगे उसमें इस प्रकार से कोई मंडलों के बारे में विशेष चर्चा नहीं है, पर यहाँ से प्रश्न आपके पूछे जाते हैं कि इस मंडल में क्या है या इसमें, तो आठवें जो मंडल है उसमें हस्तलिखित शब्दों का प्रमाण मिलता है, ये एकमात्र ऐसा मंडल है। नौवें मंडल में अगर बात करें तो इसमें आपका जो सोम देवता हैं, जिन्हें हम जंगलों के देवता भी कहते हैं, तो सोम देवता या जंगलों के देवता जो है इनकी चर्चा जो है वो की गई है किसमें, नवे मंडल में। डायरेक्ट भी पूछा जा सकता है सोम देवता की चर्चा किस मंडल में की गई है, जंगल के देवता की चर्चा किस मंडल में की गई है, इस टाइप से। और कहा भी गया है इस मंडल में कि मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं, मेरी माता चक्की चलाती हैं। क्या कहा गया है कि मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं, मेरी माता चक्की चलाती हैं। दसवें मंडल की बात कर लेते हैं तो दसवें मंडल के जो पुरुष सूक्त है, इसमें पुरुष सूक्त में पहली बार शूद्र जो है उसकी चर्चा की गई है। शूद्र कहने का मतलब क्या है, तो शूद्र मतलब बड़े की मात्रा ही होती है शूद्र में, तो शूद्र मतलब निम्न कोटि जो, या कह सकते हैं निम्न कोटि की जो जाति है उसका उल्लेख जो है वो किया गया है। क्योंकि आप जानते हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इस प्रकार से विभाजन था, तो जो शूद्र है वो दसवें मंडल में जो है चर्चा की गई है। पुरुष सूक्त में, दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में पहली बार शूद्र निम्न कोटि की जाति की चर्चा इसमें की गई है। ये हो गया। फिर थोड़ा सा ऊपर जाते हैं, दस मंडल ही हैं टोटल, तो इसमें जो तीसरा मंडल है इसकी बात करें तो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है ये। क्यों? क्योंकि गायत्री मंत्र की चर्चा इसी मंडल में जो है वो की गई है। गायत्री मंत्र डायरेक्ट मंडल ना पूछकर कई बार क्या होता है वेद में पूछ लिया जाता है कि किस वेद में उल्लिखित किया गया है। तो ऋग्वेद की हम अभी तक बात कर रहे हैं, तो ऋग्वेद में उल्लिखित किया गया है। और बहुत ज्यादा डिटेल में जब पूछा जाएगा तो दस मंडलों में से किस मंडल में उल्लेख किया गया है, तो तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र की चर्चा जो है वो की गई है। एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट, वो है सातवें मंडल से संबंधित, और वो क्या है, वो है दसराज का युद्ध। डायरेक्ट भी इस टाइप से पूछा जा सकता है, दसराज्ञ जो है इसका जो युद्ध है ये किस मंडल में उल्लिखित किया गया है, तो सातवें मंडल में जो है उल्लिखित किया गया है। और ये जो है किस नदी के तट पर लड़ा गया था, तो रावी नदी वर्तमान में नाम है, पर प्राचीन नाम इसका था परुष्णी।
तो प्राचीन नाम था परुष्णी। इसके तट पर सुदास और दस जन, कौन? सुदास और दस जनों के बीच जो है वो लड़ा गया था, जिसमें सुदास जो है वो जीत गए थे, विजयी रहे थे। तो दसराज्ञ युद्ध सातवें मंडल में उल्लिखित किया गया है। और ये जो मैंने सूत्र बताया था, इससे ये जरूर ध्यान रखिएगा कि जो हम ऋग्वैदिक काल ही पढ़ रहे हैं, ऋग्वैदिक समाज पढ़ रहे हैं, तो उसमें जो वर पूरा सम ऋग्वैदिक काल ना कह करके आप ऐसे कहिए कि पूरा जो ऋग्वैदिक समाज था वो चार वर्णों में विभक्त था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि किसमें जो है इस प्रकार से विभक्त था। तो ये शूद्र जो लिखा था वर्ण, मैंने वहां पर ही क्लियर कर दिया, पर इस टाइप से भी ध्यान रखिएगा। ये हो गया मंडलों के बारे में। इसके साथ साथ ऋग्वेद में ही आपका एक हजार अट्ठाईस जो है वो सूक्त हैं, लगभग ग्यारह हजार, लगभग करके इसे दस हजार पाँच सौ बावन भी बोला जाता है। तो आप कहेंगे इतने जो है इसमें मंत्र हैं और लगभग लगभग आपका एक लाख जो है वो ऋचाएं हैं, एक लाख ऋचाएं हैं। जब बात होगी किसकी? ऋग्वेद की। इसी ऋग्वेद जो है इसके ज्ञाता अगर पूछे जाएं, ऋग्वेद जो है इसके ज्ञाता कौन है? ऋग्वेद के ज्ञाता जो है वो होत्रा जो है वो कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? होत्रा। ऋग्वेद ही की तुलना जो है एक ग्रंथ से भी की जाती है। वो ग्रंथ का नाम है क्या है? तो ईरानी ग्रंथ है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखिएगा, ईरानी ग्रंथ जिसका नाम है जेंदावेस्ता। क्या नाम है? जेंदावस्ता। ऋग्वेद की तुलना ईरानी ग्रंथ जेंदावेस्ता जो है इससे की गई है। तो डायरेक्ट प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस ईरानी ग्रंथ से की गई है, या जो जेंदावेस्ता से की गई है वो कहाँ का ग्रंथ है? ईरानी ग्रंथ है। लास्ट लाइन आपका कि ये जो जितने भी आपने देखे इनके उपवेद भी होते हैं, यानी कि ऋग्वेद का अलग उपवेद है, सामवेद का अलग है। तो ऋग्वेद के अगर उपवेद की बात करें तो ऋग्वेद का जो उपवेद है उसका नाम क्या है? उसका नाम है आयुर्वेद। और ये जो आयुर्वेद है इसकी रचना किसने की थी? तो इसके रचनाकार थे धन्वंतरी। तो ये ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट आयुर्वेद के रचनाकार भी पूछे जा सकते हैं, या आयुर्वेद जो है वो किस वेद से संबंधित है ये पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा ऋग्वेद जो है इसका उपवेद है आयुर्वेद, जिसकी रचना धन्वंतरी ने की है। तो ये आपका कंप्लीट हुआ ऋग्वेद। अब बात करते हैं हमारा नेक्स्ट जो कि है आपका सामवेद।
मैंने पहले ही जब प्रश्न कराए थे तो आपको बताया भी था कि जो सामवेद है इसी में ही आप देखते हैं सारे गामा पाधरनी, इस टाइप से जब बात होती है किसकी, सुरों की, तो वही हम सारे गामा कहते हैं। तो सा से ही सामवेद है, सा से ही सारे गामा है, तो ये इससे ध्यान रख सकते हैं कि इसका संबंध गायन से है। तो जितने भी गायन से संबंधित जब पूछा जाएगा तो आप सामवेद के साथ जो है वो जाएंगे। सामवेद की अगर बात करें तो इसमें जो देवकी पुत्र हैं जिनका नाम क्या है, कृष्ण, देवकी पुत्र कृष्ण की चर्चा पहली बार जो है इसी में की गई है। कृष्ण की चर्चा, ब्रैकेट में चर्चा लिख देते हैं, बाकी आप समझ जाएंगे कि चर्चा पहली बार जो है सामवेद में ही की गई है। यहाँ पर अगर बात करें कुल ऋचाएं कितनी है तो 1875 जो है वो कुल ऋचाएं हैं और इसमें 75 ऐसी ऋचाएं थीं जिनको छोड़कर बाकी सभी जो ऋचाएं हैं वो ऊपर जो हम पढ़ के आए हैं ऋग्वेद वहीं से जो है वो ली गई हैं। इसी वेद में जो है देवताओं की जो स्तुति की जाती है उसको गायन शैली में लिखा गया है। तो मैंने पहले ही बोल दिया था आपको गायन से संबंधित है, सामवेद के साथ जो है वो जाइएगा। इसी को ही और तरीके से पूछा जा सकता है कि भारतीय संगीत का जन्मस्थली किस वेद को माना जाता है, तो सामवेद को ही जो है वो माना जाता है। अब इस वेद के ज्ञाता की बात करें, जैसे हम ऊपर देख के आए थे कि जो ऋग्वेद था उसके ज्ञाता थे होत्री, होत्रा, और इसी प्रकार इनकी बात करें तो इसके ज्ञाता यानी कि सामवेद के ज्ञाता जो है वो उद्गाता है। देखिए गाना जब बात की जाती तो यही कहते हैं उठो गाओ, तो उठ उठ उद से मतलब उठने से संबंधित, गाता मतलब गा के सुनाओ, या उठना ना भी याद हो तो गाता इसमें वर्ड ही आ रहा है तो गायन से ही संबंधित है ही, मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था, तो ये भी ध्यान रख सकते हैं इनके ज्ञाता को। अब जो सामवेद है इसके उपवेद की बात करें तो इसका उपवेद क्या है, तो इसका उपवेद है गंधर्व वेद। और गंधर्व वेद के रचयिता कौन है, तो आप जानते हैं भरत मुनि है। ये अवश्य जो है वो ध्यान रखिएगा। तो सामवेद में केवल इतना ही है, मेन मेन जो चीजें हैं वो आपको याद रखनी है जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। ऋग्वेद में थोड़ा प्रश्न पूछने के जाने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, इसीलिए जितनी चीजें थी वहां मैंने बता दी। ये हो गया हमारा सामवेद। बात करते हैं हमारा तीसरा, तीसरा है आपका यजुर्वेद। यजुर्वेद की बात करें तो ये जो वेद है इसमें आर्यों के द्वारा जो किए गए थे युद्ध और आर्यों के द्वारा जो किए गए थे यज्ञ, उनका वर्णन जो है वो किया गया है। किसका किसका? युद्ध और यज्ञ का।
ये आपका एकमात्र ऐसा यजुर्वेद जो है, ये एकमात्र ऐसा जो है वेद है जिसमें गद्य और पद्य यानी कि कहानी और कविता दोनों में ही जो है वो लिखा गया है। ध्यान रखिएगा, गद्य और पद्य दोनों में ही आपका यजुर्वेद जो है वो लिखा गया है। इसका उपवेद क्या है? तो इसका उपवेद जो है आपका धनुर्वेद है, धनुर्वेद। और इसके जो रचनाकार है धनुर्वेद के वो आप जानते हैं विश्वामित्र जो है वो हैं। और इस वेद के ज्ञाता को क्या कहते हैं? तो इस वेद के ज्ञाता जो हैं उनको अथर्व्यु जो है वो कहते हैं। बस इतना सा ध्यान रखिएगा। ट्रिक से थोड़ा जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं, जैसे यजुर्वेद है, या से ही यजुर्वेद है और या से ही आपका युद्ध भी है, या से ही आपका यज्ञ भी है। तो युद्ध यज्ञ जब भी बात दिमाग में आए कहाँ है, तो आप यजुर या से ही याद रखेंगे, तो दोनों ही यजुर्वेद में है, याद रख सकते हैं। दूसरी चीज जो आपका यज्ञ होता है, यज्ञ जब कराया जाता है तो आप जानते हैं उसमें जो पंडित होते हैं वो पढ़ते भी हैं, मंत्र पढ़ते हैं। तो जो मंत्र पढ़ते हैं केवल ऐसा नहीं कि वो संस्कृत के ही मंत्र पढ़ते हैं, बीच बीच में कहानी भी तो बताते हैं। तो वो जो गद्य यानी कि जो ये यज्ञ में ज्ञा वाली, इसको सही करते हैं, तो यज्ञ जो है इसमें जब वो पढ़ते हैं तो पद्य का रूप भी होता है और साथ ही साथ गद्य का रूप भी होता है। यानी कि जब आप देखते हैं रामायण आपने कभी पढ़ी होगी तो रामायण में बीच बीच में उदाहरण यानी कि जैसे दोहा लिखा है, बीच में थोड़ा सा सेंटेंस भी लिखा है, तो उसी से ये कहने का मतलब इसको ट्रिक से आपको जोड़ना है कि जब बात आई यजुर्वेद की, तुरंत आपने या वर्ड पकड़ा वहां से, तो या से यज्ञ हो गया, या से यज्ञ के साथ साथ युद्ध हो गया। तो जैसे ही आपने यज्ञ याद किया, यज्ञ आप जानते हैं जब कराया जाता है तो गद्य और पद्य दोनों में कराया जाता है, आप सभी जानते हैं। युद्ध की जब बात आएगी तो युद्ध से क्या जोड़ेंगे आप, धनुर्वेद जोड़ेंगे, यानी धनुष जोड़ेंगे। युद्ध में धनुष तीर कमान सब चलाए जाते हैं, तो धनुर् जैसे ही धनुष जोड़ेंगे तो आप ये याद आ जाएगा आपको कि इसका जो उपवेद था वो धनुर्वेद था। और जो धनुष जब आप यूज करते हैं युद्ध में तो पूरे विश्व पर आप क्या करते हैं, चाहते हैं कि पूरा विश्व कब्जा कर लें या पूरे विश्व को अपना मित्र बना लें। तो विश्वामित्र जो है इसके धनुर्वेद के जो है वो रचयिता हो जाएंगे। और लास्ट जो आपका बचा अथर्व्यु, वो भी साथ में इसमें जोड़कर याद रख सकते हैं। तो इतना हो गया आपका यजुर्वेद के जो है वो संदर्भ में। लास्ट हमारा बात करते हैं चौथा, जो कि आपका है अथर्ववेद।
अथर्ववेद की बात करें तो ये सबसे नवीनतम वेद है। मैंने स्टार्टिंग में बताया था इसकी जो रचना है वो किसमें हुई है, तो उत्तर वैदिक काल में जो है वो हुई है, उत्तर वैदिक काल में। इसमें विशेषता सबसे बड़ी क्या है कि विभिन्न प्रकार के जादू, टोना, अंधविश्वास या फिर टोटका हो गया किसी प्रकार का, या फिर भूत पिशाच हो गया, या फिर विभिन्न प्रकार के रोग हो गए, या उनका जो निवारण है वो हो गया, तो ये सारी चीजें आपकी इस अथर्ववेद में जो है वो आती हैं। साथ ही साथ तीन बिंदु और आप इसमें ध्यान, ध्यान रखिएगा कि पहली बार जीवाणु विज्ञान, आयुर्विज्ञान और साथ, साथ ही साथ वास्तुशास्त्र की चर्चा जो है इसमें, यानी कि अथर्ववेद में जो है इन तीनों की चर्चा जो है वो की गई है। डायरेक्ट प्रश्न पूछा जा सकता है कि आयुर्वेद ज्ञान जो है उसकी चर्चा किस वेद में की गई है, तो अथर्ववेद में की गई है, जीवाणु विज्ञान की अथर्ववेद में और वास्तुशास्त्र की भी। इसमें आप केवल और केवल उपवेद याद ध्यान रखिएगा, और उपवेद क्या है? शिल्प वेद, शिल्प वेद। और शिल्प वेद जो है इसकी अगर बात करें तो इसकी रचना किसने की थी, तो विश्वकर्मा ने जो है वो की थी। बस इतना सा ध्यान रखिएगा। और ज्ञाता हमने सब में देखा है तो इसमें भी देख लीजिए, इसमें जो ज्ञाता है उनको क्या कहते हैं, वो ब्रह्मा जो है वो कहते हैं। एक बार थोड़ा सा मैं पिछले जितने भी ज्ञाता हैं उनको एक बार आपको रिकॉल करा देता हूँ। जो ऋग्वेद थे उनके ज्ञाता को होता कहते हैं, होत्रा भी कहते हैं। सामवेद के ज्ञाता को उद्गाता कहते हैं, यजुर्वेद के ज्ञाता को अथर्व्यु कहते हैं, और ज्ञाता जो सबसे लास्ट वाले हैं अथर्ववेद, इनके ज्ञाता को ब्रह्मा कहते हैं। तो सभी चीजें हमने देख ली, पूरा हमारा वेद समाप्त हुआ। अब एक चीज और समझिए कि जो ऋग्वैदिक कालीन है इसमें अलग-अलग नदियां जो है उनके प्राचीन नाम थे, या कह सकते हैं ऋग्वैदिक कालीन में जो देवता थे उनके नाम, उनका संबंध किससे, तो वो आप अलग से पढ़ सकते हैं। एक दो नाम जो ज्यादा फेमस रहते हैं उनकी हम बात कर लेते हैं, जैसे कि झेलम। तो जो झेलम नदी है इसका वर्तमान में नाम तो यही है, पर अगर प्राचीन नाम की बात करें तो वितस्ता जो है इसका प्राचीन नाम था। और प्राचीन नाम कहने का मतलब क्या है कि ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ हैं ना, तो उस समय नाम उसी के टाइम पर जो होता था वो वितस्ता नाम जो है वो था। रावी का नाम मैंने बता दिया, क्या नाम बताया था मैंने? परुष्णी।
तो ये जो है वो रावी नदी का नाम था। इसी प्रकार सतलज की बात करें, सतलज का नाम क्या था? सतुद्री जो है वो नाम था। इसी प्रकार विपाशा की बात करें, विपाशा जो है उसका नाम व्यास था। ऐसे ही कुछ और भी नाम थे, जैसे कि जो घग्गर नदी है उसका नाम द्रसदती था, गोमती नदी प्राचीन नाम था, वर्तमान में गोमल हो गया है। ऐसे हैं, पर ये जो तीन चार हैं इन्हीं को ध्यान रखिएगा, जो कि चर्चा में ज़्यादा रहते भी हैं। अब इन्हीं संख्याओं के अलावा इसी में आपको उपनिषद की संख्या पता होना चाहिए, आपको महापुराण जो है उनकी संख्या पता होना चाहिए, आपको जो वेदांग हैं उनकी संख्या भी पता होना चाहिए। तो उपनिषदों की संख्या कितनी है? आप कहेंगे कुल 108 जो है वो उपनिषद हैं। महापुराण की संख्या कितनी है? आप कहेंगे कुल 18 जो है वो महापुराण है। वेदांग की संख्या कितनी है? तो कुल 6 जो है वो वेदांग है। यहाँ पर जो उपनिषद है इसका अर्थ क्या होता है? तो उपनिषद का अर्थ होता है गुरु के समक्ष बैठकर जो रहस्यमय ज्ञान है उसको प्राप्त करना। अगर यहाँ पर जो नाम लिखे गए हैं 108, इसमें प्रमाणिकता की बात करें कि उपनिषद जो 108 है इसमें कितने उपनिषद उपनिषद ऐसे हैं जिनको प्रमाणिक बताया गया है, तो मात्र 13 ऐसे उपनिषद हैं जिनको प्रमाणिक जो है वो बताया गया है। फिर आपका यहाँ से एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जाता है, वो है भारत का राष्ट्रीय वाक्य आप सभी जानते हैं सत्यमेव जयते। तो ये किस उपनिषद से लिया गया है? बहुत से कॉम्पिटेटिव लेवल में प्रश्न पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा इसको एकदम, मुंडको उपनिषद से जो है वो लिया गया है, मुंडको उपनिषद से जो है वो लिया गया है। साथ ही साथ जो मुंडको उपनिषद है, ये जो हम वेद पढ़ के आए हैं वो किस वेद के अंतर्गत आता है? तो ये अथर्व वेद के अंतर्गत जो है वो आता है। तो अथर्व वेद का जो है ये उपनिषद है। ये पॉइंट जरूर ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं महापुराण की। तो पुराणों की संख्या मैंने बताया कुल 18 है। तो सभी पुराणों की रचना जो है किसके द्वारा की गई है? तो लोमस ऋषि और उनके पुत्र थे जिनका नाम था उग्रश्रवा। किसके किसके द्वारा? पुराणों की मैं बात कर रहा हूं, तो सभी जो पुराण हैं वो लोमस ऋषि पूछा वैसे हालांकि इनका नाम कम ही जाता है, लोमस ऋषि और उनके पुत्र थे जिनका नाम था उग्रश्रवा, इनके द्वारा जो है वो की गई थी। ये बहुत कम पूछा जाता है। पूछा क्या जाता है, सारी चीजें मैं रफ कर देता हूँ, फिर वेदांग की भी हम बात करेंगे। चलिए अच्छा नीचे, अच्छा रफ ही कर देते हैं। तो सभी जो पुराण हैं इनमें सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है, इस टाइप से प्रश्न पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? सबसे प्राचीन पुराण। तो दिमाग में अपने एकदम बैठा लीजिए, छाप लीजिए, मत्स्य पुराण जो है ये आपका सबसे प्राचीन पुराण जो है इसे माना जाता है। इसी मत्स्य पुराण में जो विष्णु भगवान है उनके दस अवतारों की चर्चा भी जो है वो की गई है। डायरेक्ट ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि विष्णु भगवान के दस अवतारों की चर्चा जो है वो किस पुराण में की गई है, तो मत्स्य पुराण में की गई है। सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है, तो मत्स्य पुराण जो है आपका है। इसी के कारण अच्छा इसी पुराण में अच्छा ये भी आप ध्यान रख सकते हैं कि सातवाहन वंश जो है, सातवाहन वंश, इसी पुराण में सातवाहन वंश की चर्चा भी जो है वो की गई है। किसमें? मत्स्य पुराण में। फिर आपका एक पुराण है जो है वायु पुराण। वायु पुराण की बात करें तो इससे आपका गुप्त वंश जो है इसकी जानकारी जो है वो मिलती है। एक और आपका बहुत ही चर्चित है वो है विष्णु पुराण। इसकी बात करें तो विष्णु पुराण जो है इससे मौर्य वंश के बारे में जानकारी जो है वो मिलती है, मौर्य वंश के बारे में। तो ये सभी जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि वंश से संबंधित प्रश्न पूछने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, तो ये जरूर ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं वेदांग की। मैंने क्या बताया था टोटल, तो जो वेदांग है इनकी संख्या कितनी है, तो आपको मैंने कहा था टोटल छह वेदांग हैं। अब ये भी जो है वेद का अंग ही होते हैं, तो वेदांग वेद का अंग मतलब नाम से इनके समझ में जो है वो आ रहा है। रचना इनकी क्यों की गई थी, तो इनकी रचना जो वेद होते थे उनको और बढ़िया तरीके से या उनको सही तरीके से समझने के लिए किया गया था। कौन कौन से ये छह वेदांग हैं, तो ये जो है वो व्याकरण है, निरुक्त है, कल्प है, ज्योतिष है, शिक्षा है और छंद है। ये आपके जो है वो छह वेदांग हैं, व्याकरण, ज्योतिष, निरुक्त, शिक्षा, कल्प, छंद। अब यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा आप सभी जानते हैं सबके बारे में कि अगर व्याकरण की बात हो रही हो, ये हमारा लास्ट ही टॉपिक है, इसके बाद हमारा ये टॉपिक भी जो है वो समाप्त हो जाएगा। अच्छा, एक दो पॉइंट मैं आपको इनको बारे में बताने से पहले एक चीज़ बता देता हूँ कि जैसे उत्तर वैदिक काल की हमने बात की थी, तो वहां से एक प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि कौशाम्बी जो है नगर, इसमें पहली बार पक्की ईंटों का प्रयोग जो है वो किया गया था। तो कहाँ किया गया था पक्की ईंटों का प्रयोग? कौशाम्बी नगर में जो है उत्तर वैदिक काल में जो है वो किया गया था। इसके अलावा जो महाकाव्य है वो कौन-कौन से आप जानते हैं, महाभारत और रामायण हैं। तो महाभारत जो है इसका पुराना नाम भी जो है वो पूछा जाता है। महाभारत जो है इसका पुराना नाम क्या था? तो जय संहिता जो है पुराना नाम था। इस चीज को ध्यान रखिएगा, ये पूछे जाने के चांसेस बिल्कुल बन सकते हैं। जय संहिता महाभारत का पुराना नाम था। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य भी है आपका महाभारत। अब इसी की हम बात कर लेते हैं जो बात कर रहे थे। तो व्याकरण की अगर बात करें, ये जो वेदांग है इसमें व्याकरण जो पहला है, तो व्याकरण आप जानते हैं कि इसी में समास, संधि, उपसर्ग, प्रत्यय, इन्हीं सब की चर्चा जो है वो की गई है। प्राचीनतम जो व्याकरण ग्रंथ था वो आपका अष्टाध्यायी है। सभी जानते हैं व्याकरण ग्रंथ जो प्राचीनतम है वो क्या है, अष्टाध्यायी। अब अष्टाध्यायी रचना किसकी है ये जरूर आपको पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो अष्टाध्यायी किसकी रचना है, तो आप कहेंगे ये जो है वो पाणिनि जो है उनकी रचना है। ब्लैक से लिख देते हैं थोड़ा सा, आपको एक ही में मिला हुआ ना दिखाई दे। किसकी रचना है? पाणिनि जो है उनकी रचना है अष्टाध्यायी। तो ये जो है व्याकरण, प्राचीनतम व्याकरण ग्रंथ है आपका अष्टाध्यायी, उसकी रचना पाणिनि के द्वारा की गई है। बाद में अगर आप देखेंगे तो यही जो आपका अष्टाध्यायी था, शुंग वंश का जब काल आया था उसमें पतंजलि नाम, सभी ने नाम सुना है, पतंजलि जो है ये विद्वान थे, इन्होंने ये छोटी की मात्रा इसको कर देते हैं, पतंजलि होता है। तो पतंजलि जो है इनकी अगर बात करें तो ये जो विद्वान थे इन्होंने इसी अष्टाध्यायी पर, जो कि पाणिनि की रचना थी, इसी अष्टाध्यायी पर इन्होंने महाभाष्य जो है नामक एक टीका टिप्पणी होता है तो उसकी रचना की थी। तो पूछा जाता है कि महाभाष्य जो है वो किसकी है रचना, तो पतंजलि की जो है वो रचना है। और किस वंश के काल में की थी, तो शुंग वंश था। ये भी आप चाहें तो एक्स्ट्रा थोड़ा सा पॉइंट के तौर पर याद रख सकते हैं। शुंग वंश जो है इसके काल में पतंजलि नामक विद्वान थे, उन्होंने अष्टाध्यायी नामक व्याकरण ग्रंथ पर महाभाष्य नामक जो टीका टिप्पणी है उसकी रचना जो है वो की थी। फिर बात करते हैं हमारा दूसरा जो है यहाँ पर ज्योतिष, व्याकरण की हमने बात कर ली। ज्योतिष की अगर बात करें तो इसे आप वेद रूपी शरीर का आंख माना गया है। यहाँ पर थोड़ा सा घिचपिच हो रहा है तो हम क्या करते हैं, हेडिंग डालकर जो है अलग से बता देते हैं। बात हम कर रहे हैं ज्योतिष की, जो कि आपका हम वेदांग के अंतर्गत पढ़ रहे हैं। तो जो ज्योतिष है इसकी अगर बात करें, प्राचीनतम जो ज्योतिष संवर्धित ग्रंथ है उसका नाम है बृहत संहिता। ध्यान रखिएगा, प्राचीनतम आपका कौन सा है?
प्राचीनतम आपका जो ज्योतिष से संबंधित ग्रंथ है आपसे पूछा जाएगा तो बृहत संहिता है। बृहत संहिता जो है इसकी रचना किसने की है? तो वराह मिहिर ने की है। ये बहुत से एग्जामों में पूछा भी जाता है। वराह मिहिर जो है इन्होंने बृहत संहिता की रचना की है। तो ये आपका हो गया दूसरा नंबर का आपका वेदांग था। तीसरे नंबर की बात करते हैं तो आपका था निरुक्त। निरुक्त की बात करें तो इसे आप वेद रूपी शरीर का नाक और कान कह सकते हैं। जिस प्रकार मैंने ज्योतिष में बताया कि इसे आप शरीर का आंख मान सकते हैं, तो निरुक्त जो है इसे आप क्या मान सकते हैं, नाक और कान। जब पूरा अगर वेद रूपी शरीर है, अगर पूरा एक शरीर है वेद, तो उसमें अलग-अलग हिस्सों को अगर आपको दर्शाना है तो उस आधार पर। और जो निरुक्त है इसी नामक पुस्तक की रचना किसने की थी, तो यास्क जो थे वो एक मुनि थे, उनके द्वारा जो है वो की गई थी। चौथा आपका है शिक्षा। आप सभी जानते हैं शिक्षा, तो इसे वेद रूपी शरीर का हम क्या कहते हैं, मस्तिष्क की संज्ञा आप इसे जो है वो देते हैं। पांचवा आपका था कल्प। कल्प जो है ये वेद रूपी शरीर का हाथ जो है वो कहा जाता है। और इसके अंतर्गत भी अलग-अलग शाखाएं हैं, स्रोत सूत्र, धर्म सूत्र, वो इतना लेटेस्ट में यानी कि इतना डिटेल में जो है आपसे नहीं पूछा जाएगा। एक पॉइंट चाहे तो आप इस कल्प सूत्र में याद रख सकते हैं कि कल्प सूत्र के यानी जो कल्प है इसके अंतर्गत जो सूत्र है कौन सा, धर्म सूत्र। उस धर्म सूत्र में मनुष्य के पुरुषार्थ की सबसे पहले जो चर्चा है वो की गई थी। और साथ ही साथ जो इसमें गृह सूत्र था इसी कल्प में, उसमें भारतीय विधि कानून इंडियन लॉ की चर्चा जो है वो की गई थी। आप चाहें तो ये चीज याद रख सकते हैं क्या कि इसी के अंतर्गत जो सूत्र विभाजित थे उसी में जो गृह सूत्र था उसमें इंडियन लॉ जो है या भारतीय विधि कानून आप कह सकते हैं उसकी चर्चा पहली बार जो है वो की गई थी। कल्प हो गया आपका। और छठा नंबर आपका हो जाएगा छंद। इसे हम क्या कहते हैं, तो इसे हम वेद रूपी शरीर का पैर जो है वो मानते हैं। तो इस प्रकार से अलग-अलग अंगों के आधार पर जो है ये विभाजित था। तो सारी चीजें हमने देख ली जो भी कुछ इस टॉपिक में आ सकता था, और पूरी मैंने कोशिश की अपनी तरफ से कि अधिक से अधिक चीजें मैं आपको अच्छी से अच्छी छांट के प्रोवाइड करा सकूं। आप सभी का वीडियो पर एक लाइक तो बनता है, यदि वीडियो को अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो सभी लोग जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। टॉपिक हमने पूरा पढ़ लिया, अब एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी जुड़ जाइएगा ताकि इसी प्रकार आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो अभी तक तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। तो प्रश्न हम पूछ रहे हैं महाभारत से। एक्चुअल में महाभारत के बारे में मैंने अभी लास्ट में आपको बताया भी था, उसी से ही संबंधित चलिए प्रश्न पूछ लेते हैं। अच्छा, महाभारत के बारे में मैंने ये बताया उसका पुराना नाम जय संहिता था। कुछ और चीजें आप चाहें तो याद रख सकते हैं कि महाभारत टोटल 18 भागों में जो है बटा हुआ था और जो प्रत्येक भाग होता है इसका वो पर्व कहा जाता है। सबसे बड़ा जो इसमें पर्व होता था वो भीष्म पर्व होता था, जिसमें कृष्ण और अर्जुन का बीच हुआ जो वार्तालाप था उसकी चर्चा जो है वो की गई थी। तो ये सारी चीजें हैं, पर हम प्रश्न यहाँ से क्या पूछ रहे हैं, हम ये प्रश्न यहाँ से पूछ रहे हैं कि महाभारत जो है इसका संकलनकर्ता जो है वो कौन था। ये आपका इस वीडियो का जो है वो प्रश्न है और इसके लिए हम चार ऑप्शन भी आपको देंगे। पहला ऑप्शन आपका होगा वाल्मीकि, शॉर्ट में लिख दिया मैंने। दूसरा बी ऑप्शन हो जाएगा आपका वेदव्यास, सी ऑप्शन आपका हो जाएगा कालिदास और डी ऑप्शन हो जाएगा नन ऑफ this, यानी कि इनमें से कोई नहीं। अच्छा, वाल्मीकि क्यों अधूरा लिखा है, इसको भी पूरा ही लिख देते हैं। वाल्मीकि, वेदव्यास, कालिदास या इनमें से कोई नहीं। महाभारत की जो रचना है किसके द्वारा की गई थी, संकलनकर्ता के रूप में आपको बताना है। तो सभी लोग अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा और जितनी भी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कोशिश कीजिए कि उनको याद भी साथ में करते चलिए। एक बार में अगर चीज़ें नहीं याद हो रही तो वीडियो को आप अधिक बार देखिए, घूमते टहलते देखिए, इतनी डिटेल में आप चीज़ें बार बार देखेंगे तो डेफिनेटली आपके दिमाग में बैठ जाएंगी। इससे पहले वाला वीडियो अगर आपने ना देखा हो तो अवश्य देख लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार उसमें भी सारी चीज़ें मैंने जो भी कोर्स में आपके पेपर में बन सकता था सब जो है वो करा दिया था। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में इसके बाद वाला जो टॉपिक होगा उसके साथ। जिनको नहीं पता है वो क्या है सिलेबस में जाकर देख लीजिएगा, आप चाहें तो उसके संदर्भ में पहले से भी पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.